अनंत चतुर्दसी व्रत कथा एक बार महराज युधिष्टर ने राश्चुए यग्य किया उस समय यग्य मंडप का निर्माण सुन्दर तो था ही अद्बुद भी था वह यग्य मंडप इतना मनुरम था कि जल वह थल की भिंता परतीत ही नहीं होती थी जल में स्थल तथा स्थल में जल की भाती परतीत होती थी बहुत सावधानी करने पर भी बहुत से व्यक्ति उस अद्बुद मंडप में धोका खा चुके थे एक बार कहीं से टहलते टहलते दुर्योधन भी उस यग्य मंडप में आ गया और एक तालाब को स्थल समझ उसमें गिर गया द्रौपदी ने यह देखकर अंधों की संतान अंधी कहकर उसका उपहास किया इससे दुर्योधन चड़ गया यह बात उसके हिरदय में बान समान लगी उसके मन में द्वेश उत्वन हो गया और उसने पांड़ों से बदला लेने की ठान ली उसके मस्तिस्क में उस अपमान का बदला लेने के लिए विचार उपजने लगे उसने बदला लेने के लिए पांड़ों को धुरुद क्रिणा में हरा कर उस अपमान का बदला लेने की सोची उसने पांड़ों को जुए में पराजित कर दिया पराजित होने पर परतिग्या अनुसार पांडव को 12 वर्ष के लिए वनवास भोगना पड़ा वन में रहते हुए पांडव अनेक कष्ट सहते रहे एक दिन भगवान किष्ण जब मिलने आए तब युदिष्टर ने उनसे अपना दुख कहा और दुख दूर करने का उपाय पूछा तब श्रीकिष्ट ने कहा हे युदिष्टर तुम विधी पूर्वक अनन्त भगवान का वरत करो इससे तुम्हारा सारा शंकट दूर हो जाएगा और तुम्हारा खोया राजिये पुन्हप्राप्त हो जाएगा इस संदर में श्रीकिष्ट ने उन्हें एक कथा सुनाई प्राचीन काल में सुमंत नाम का एक नेक तपस्वी ब्रामन था उसकी पत्नी का नाम दिक्षा था उसकी एक परम सुंदरी धरम परायन तथा जोतिरमय कन्या थी जिसका नाम शुशीला था शुशीला जब बड़ी हुई तो उसकी माता दिक्षा की मृत्य हो गई पत्नी के मनने के बाद सुमंत ने कूक्रशा नामक स्त्री से दूसरे विवा कर लिया शुशीला का विवा ब्रामन सुमंत ने कॉंडलिय रिशी के साथ कर दिया विदाई में कुछ देने की बात पर कूक्रशा ने दामाद को कुछ इटे और पत्रों के टुकड़े बांध कर दे दिये कॉंडलिय रिशी दुखी हो अपनी पत्नी को लेकर अपने आश्रम की ओर चल दिये परन्तु रास्ते में ही रात हो गई वे नदी तट पर संध्या करने लगे शुशीला ने देखा वहाँ पर बहुत से इस्त्रियां सुन्दर वस्त्र धारन कर किसी देवताव की पूजा कर रही थी सुशीला के पूछने पर उन्होंने विधी पूर्वक अनंत व्रत की महता बताई सुशीला ने वही उस व्रत का अनुष्ठान किया और चोदा गांठो वाला दोरा हाथ में बांध कर रिशी कॉंडले के पास आ गई कॉंडले ने सुशीला से डोरे के बारे में पूछा तो उसने सारी बात बता दी उन्होंने डोरे को तोड़ कर आग में डाल दिया इससे भगवान अनंत जी का अपमान हुआ परिणामत रिशी कॉंडले दुखी रहने लगे उनकी सारी संपत्ती नश्ठ हो गई इस दरिर्दता का उन्होंने अपनी पत्नी से कारण फूछा तो सुशीला ने अनंत भगवान का डोरा जलाने की बात कही तत्पश्चाप करते हुए रिशी कॉंडले अनंत डोरे की प्राप्ती के लिए वन में चले गए वन में कई दिनों तक भटकते भटकते निराश होकर एक दिन भूमी पर गिर पड़े तब अनंत भगवान प्रकट होकर बोले हे कॉंडिन्य तुमने मेरा तिरस्कार किया था उसी से तुमें इतना कष्ट भोगना पड़ा तुम दुखी हुए अब तुमने पश्चताप किया है मैं तुमसे प्रसन हूँ तह तुम घर जाकर विदीपूर्वक अनंत व्रत करो 14 वर्ष पर्यंत व्रत करने से तुम्हारा दुख दूर हो जाएगा तुम धन दान्य से संपन हो जाओगे कॉंडिन्य ने वैसा ही किया और उन्हें सारे कलेशों से मुक्ते मिल गई श्री किष्णी की आग्या से युदिष्टर ने भी अनंत भगवान का व्रत किया जिसके परभाव से पांडव महामभारत के युद में विजय हुए तता चीरकाल तक राज्ये करते रहे यहीं पर हमारी व्रत कथा संपूर्ण होती है उम्मीद है आप सभी को कथा पसंद आई अगर आप सभी को कथा पसंद आई तो इसे लाइक करे